गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज मैं आपको इम्यून सिस्टम यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता के बारे में बताऊंगा। आखिर ये रोग प्रतिरोधक क्षमता होता क्या है और इसे कैसे बढ़ाया जाए। रोग प्रतिरोधक क्षमता हमें कई बीमारियों से सुरक्षित रखती है। छोटी मोटी ऐसी बीमारियां होती है जिनसे हमारा शरीर खुद ही निपट लेता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता के कमजोर होने पर बीमारियों का असर जल्दी होता है। ऐसे में शरीर कमजोर हो जाता है और हम जल्दी जल्दी बीमार पड़ने लगते हैं। हमारा इम्यून सिस्टम हमें कई तरह की बीमारियों से सुरक्षित रखता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता कई तरह के बैक्टीरिया संक्रमण, फंगस संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करता है। इन बातों से यह तो स्पष्ट हो जाता है कि इम्यून पावर के कमजोर होने पर बीमार होने की आशंका बढ़ जाती है। ऐसे में यह बहुत जरूरी है कि हम अपने इम्यून पावर को बनाए रखें। रोग प्रतिरोधक क्षमता के कमजोर होने के कई कारण हो सकते हैं। कई बार ये खान पान की लापरवाही की वजह से हो सकता है, कई बार नशा करने की गलत आदतों के चलते, और कई बार यह जन्मजात कमजोरी की वजह से भी हो सकता है। अब सवाल यह उठता है कि अगर इम्यून पावर कमजोर हो जाए तो उसे बढ़ाने के लिए क्या उपाय किए जाने चाहिए। ऐसे ही कुछ उपायों का जिक्र है जिसे आजमाकर आप कुछ समय में अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं। ग्रीन टी और ब्लैक टी दोनों ही इम्यून सिस्टम के लिए फायदेमंद होती है, लेकिन एक दिन में इनके एक से दो कप ही पिए जाएं। ज्यादा मात्रा में इसके सेवन से नुकसान हो सकता है। कच्चा लहसुन खाना भी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बूस्ट करने में सहायक होता है। इसमें पर्याप्त मात्रा में एलिसिन, जिंक, सल्फर, सेलेनियम और विटामिन ए व ई पाई जाते हैं। दही के सेवन से भी इम्यून पावर बढ़ती है। इसके साथ ही यह पाचन तंत्र को भी बेहतर रखने में मददगार होती है। ओट्स में पर्याप्त मात्रा में फाइबर्स पाए जाते हैं, साथ ही इसमें एंटी माइक्रोबियल गुण भी होता है। हर रोज ओट्स का सेवन करने से इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। विटामिन डी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है और यह हमें धूप से प्राप्त होता है। इससे कई रोगों से लड़ने की ताकत मिलती है। साथ ही हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए, दिल संबंधी बीमारियों को दूर रखने के लिए भी विटामिन डी लेना बहुत जरूरी है। संक्रामक रोगों से सुरक्षा के लिए विटामिन सी का सेवन करना बहुत फायदेमंद होता है। नींबू और आंवले में पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को दुरुस्त रखने में मददगार होता है। तो दोस्तों, आज हमने जाना कि अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को कैसे बनाए रखें। तो दोस्तों, आज हमने जाना कि इम्यून सिस्टम यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या है और इसे कैसे बढ़ाया जाए ताकि हम कम से कम बीमार हों। उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद। जय हिंद। गुड।